देश में बेकाबू कोरोना से मचे कोहराम के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता के नाम संदेश दिया। हालांकि इस पर विपक्षी पार्टियां हमलावर हो गई हैं। विपक्षी दलों ने पीएम के कोरोना पर दिए भाषण की निंदा करते हुए कहा है कि देश को इस वक्त आपके भाषण की नहीं आक्सीजन की जरूरत है। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल आठवीं बार देश को संबोधित करते हुए उन्नीस मिनट तक भाषण दिया था। पीएम ने इस दौरान जनता को लॉकडाउन से आगाह करते हुए कहा था कि यदि कोरोना से लापरवाही हुई तो देश में और भी मुसीबत बढ़ेगी। इस पर congress नेता प्रियंका गांधी ने भी तंज कसा कि लोग मर रहे हैं और पीएम रैली और प्रचार कर रहे हैं।